हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मेहंदी का कार्यक्रम हो रहा है फ्रेंड्स, और मेहंदी के लिए लड़की भी बैठ चुकी है स्टेज पर। और ये मैं आई हुई हूँ जेठानी की लड़की की शादी में, और भरपूर एंजॉयमेंट चल रहा है सबका। सभी रिश्तेदार भी आ चुके हैं। और ये फ्रेंड्स सोसाइटी की कैंपस है, वहीं पर ये सब चीज़ें अरेंज अरेंज की गई थी। वहीं पे हम लोग सब लोग बैठ गए थे। और मैंने भी आज वेयर की थी ये ग्रीन कलर की साड़ी, क्योंकि मेहंदी में आजकल कंपलसरी है ग्रीन कलर। और उसके बाद हम लोग छत पर आ गए थे, क्योंकि मंडप का भी कार्यक्रम होना था, तो पंडित जी भी आ गए थे। हमारे बुंदेलखंड में सबसे पहले मंडप गढ़ने की प्रथा होती है। मंडप गढ़ने के बाद ही सारे विवाह के कार्यक्रम संपन्न किए जाते हैं और मैर का पानी भी भरा जाता है। और मैर के पानी के लिए फिर हम लोग जाएंगे और पंडित जी लोग अपना मंत्रोच्चार वगैरह ये सब कर रहे हैं, क्योंकि मानदान जो होते हैं, यानी जो हमारे हमसे बड़े होते हैं रिश्ते में, उनको ही बुलाया जाता है और वो ही मंडप मंडप का कार्यक्रम गाड़ने का उन्हीं के हाथों से किया जाता है, जो कि परंपरा हमारे प्राचीन समय से चली आ रही है। और उसके बाद मैंने मैर की साड़ी पहन ली थी। हमारे यहाँ मैर की साड़ी दी जाती है, जो जिसका भी मैर भरा जाता है उसकी मैर की साड़ी पहनना रहती है। मैंने मैर की साड़ी वियर करी थी हरे रंग की, और सारे रिश्तेदार हम लोग सब लोग छत पर इकट्ठे हो गए थे मंडप के लिए। इसमें मंडप जो गाड़ा जाता है उसमें फिर सभी जो मानदान होते हैं वो मंडप गाड़ते हैं, पाँच सात जितने भी होते हैं, और फिर उनका टीका किया जाता है और उनको नेंग भी दिया जाता है। नेंग मतलब पैसे दिए जाते हैं, और उसके बाद ये मंडप गड़ जाता है। और आजकल तो नए स्टाइल में सब शादियां होने लगी हैं, बाहर होटलों से शादियां होती हैं, तो मंडप तो घर में गाड़ लिया जाता है और उसके बाद मंडप ले जाते हैं हम लोग, लड़की वाले मंडप ले जाते हैं, तो वहाँ पर फिर वहीं पर वो उसको रख लेते हैं और फिर शादी होटल से ही हो जाती है। और फ्रेंड्स यही यही चीज़ हम लोगों के यहाँ भी होनी थी और सारे रिश्तेदार हम देवरानी जेठानी सब मिल के आज मंडप का कार्यक्रम वो करवा रहे हैं। मुझे मैर भरना है तो मैं मैंने अपनी अलग साड़ी पहनी है, जो कि मैर की साड़ी कहलाती है। और ये हल्दी भी देखिए सबको लगाई जा रही है। भरपूर मस्ती और उत्साह के साथ कार्यक्रम सब संपन्न हो रहे हैं। मंडप का कार्यक्रम अक्सर रात ही में होता है।
और ये सबको हल्दी लगाई जा रही है। और इसके बाद वहीं पे हम लोग ऊपर छत पर ही जो टंकियाँ बनी रहती हैं और जो वाटर फ्लो उसमें आता है उसी से ही मैर का पानी भरना था, तो हम लोगों ने पहले हमने नीचे चौक पूरा और उसके बाद उसकी पूजा करी, क्योंकि जहाँ से पानी भरा जाता है उस स्थान को भी पूजा जाता है, पूजा की जाती है और चौक पूर के उसकी पूजा करते हैं। फिर हमारे मतलब बुंदेलखंड में ये प्रथा है कि जब आप पानी भरते हो मैर का, तो उसी मैर के ही पानी से आपका मैर बनता है। मैर यानी जो भी पूजा का सामान बनता है सब उसी पानी से ही बनता है। तो ये सब हमारे जो हमारी बुज़ुर्ग महिलाएँ हैं वो हम लोगों को बताती हैं कि ऐसे पूजा करनी वैसे पूजा करनी है। और ये टंकी से ही जो पानी आ रहा था वही ताज़ा पानी ही भरना था हम लोगों को, तो उसी से हम लोग पूजा करते और मैर बनाते हैं। तो जितने भी घर के सदस्य होते हैं वो सब लोग जाते हैं और एक जो मटके होते हैं ना, मटकों में ही पानी भरा जाता है। जैसे पाँच मटके, सात मटके, तो पाँच मटके होते हैं लड़कियों के, तो हमारे यहाँ लड़कियों के उसमें पाँच मटके ही भरे जाते हैं। मटकिया कहते हैं उसको, मटकिया वो भरी जाती है जिससे पानी भर के हम लोग लाते हैं। तो ये सारे जो पानी भरने का काम करते हैं सारे पुरुष ही करते हैं, महिलाएँ पूजा का काम करती हैं। और हम लोगों ने ये पूजा यहाँ पे कर ली और अब पानी भरने का काम शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये चौक की पूजा करते हैं और इसके बाद इस यहाँ से पानी भर के, ये देखिए ये मटकियों से पानी भरा जाएगा। और मैं ये पूजा करके चौक अचरिया रही हूँ। और आगी कंडी जलाकर हवन भी किया जाता है, आगी जला करके। और इसके बाद ये मैर बनाएंगे अब हम लोग सब लोग जा कर के। मैर का कार्यक्रम अब हमारे यहाँ शुरू हो गया। और अब इसके बाद ये कार्यक्रम हमारे यहाँ चलता है। जब शादी संपन्न हो जाती है उसके दूसरे दिन दसवानी होती हैं, वो दसवानी में भी हम लोग मैर बनाते हैं। और मैर बनता है हमारे यहाँ मोटे वाले गेहूँ से, जो लाल गेहूँ आता है, कठिया गेहूँ बोलते हैं उसको, उससे। और ये देखिए पानी भरने का कार्यक्रम हो रहा है। हल्दी वल्दी सबको लग चुकी है। हल्दी लगना यानी शुभ काम की शुरुआत हो जाती है हल्दी लगने के साथ।
और सबने मैर भर लिया, मैर का पानी भर लिया फ्रेंड्स। और ये बैठ गए हम लोग। मंडप के नीचे न्योते दिए जाते हैं मतलब पुरखों को, बुज़ुर्गों को जो भी मतलब अब इस दुनिया में नहीं है, बूढ़े जितने भी शांत हो गए हैं और हमारे भगवान जेठे बड़े जो भी हैं, सबको हम लोग मैर का दिन न्योता देते हैं कि हमारे यहाँ आओ, हमारे सब विघ्न हरो, हमारे सब अच्छे से शादी विवाह के काम संपन्न कराओ। तो हमारे सभी घर के लोग मैर बब्बा को निमंत्रण देते हैं और जितने भी हमारे बुज़ुर्ग, बड़े बुज़ुर्ग जो शांत हो गए हैं, हमारे देवी देवता सबको हम लोग आमंत्रित करते हैं कि हमारे सारे विघ्न हरो, हमारे अच्छे से सब काम निपटाओ। तो वही काम अभी चल रहा है मंडप के नीचे। हालाँकि ये हमारे यहाँ दरवाजे पर ही दिया जाता है, लेकिन अब बड़ी सोसाइटीज़ में तो मंडप के नीचे ही ये काम अलग से एक दरवाजे के पास कर लिया था। और ये है दूसरे दिन की क्लिप फ्रेंड्स, मैं नहा धोकर रेडी हो गई थी क्योंकि आज फिर से मुझे मैर बनाना था। तो ये मैर बनाया है हम लोगों ने, ये बनता है बिना नमक का और उसका जो रात में बनाया था वो गुड़ का बनता है फ्रेंड्स। और फिर आज हम लोग सब ला करके रखते हैं। ये पूरी गुड़ की ये जो बनाई थी ये हम लोगों ने रख ली थी। माएँ बनती हैं इसको बोलते हैं। और माएँ बनाने के बाद फिर तेल का कार्यक्रम शुरू हो गया था, तेल चढ़ाने का। और आजकल तो हल्दी का कार्यक्रम अलग से होता है तो वो होटल से ही होना था। तो फिर उसके बाद हम लोगों ने ये मैर का काम करके हल्दी चढ़ाने का और तेल चढ़ाने का काम शुरू हो गया था। ये तेल जब चढ़ता है तो ये सात सात पुए बनाए जाते हैं और पाँच पुए बनाए जाते हैं लड़कियों के और लड़कों के सात पुए।
और जब ये तेल चढ़ता है तो।
और अगले दिन की है ये क्लिप और हल्दी की तैयारी थी फ्रेंड्स। और ये लड़का लड़की आ चुके हैं हल्दी के लिए। और बने रहिएगा मेरे साथ वीडियोस में, आपको बहुत कुछ मिलेगा एंजॉय करने के लिए, देखने के लिए। और इसके पहले जो कार्यक्रम हुए थे उसकी भी वीडियो लेकर के मैं आऊँगी। और इस तरीके से सभी ने खूब एंजॉय किया। और अब ये हल्दी की रस्म।